हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। और आज का व्लॉग जो है मैंने सुबह से ही स्टार्ट कर दिया था। यहाँ पे आ, मैंने सिंपल सी चाय बनाई और साथ में हमने ब्रेड ले ली थी और जिस जैम वगैरह लगाना था तो हमारा यहाँ पे नाश्ता हो गया था। और उसके बाद यहाँ पे मैंने कर दी थी क्लीनिंग स्टार्ट। पर मैंने आज सोचा कि काफ़ी टाइम से जो है वो मैंने अपनी स्किन केयर नहीं की, तो आज टाइम मिला है तो स्किन केयर ही कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ, ये है हिमानी वालों का उपटन फेस वॉश। ये बहुत अच्छा लगता है मुझे, मेरा फेवरेट है। तो मैं आजकल जो है ये यूज़ कर रही हूँ। इसमें उपटन वाला भी होता है, संदल भी होता है और नीम वाला होता है। जब मेरे फेस पे ज़्यादा पिंपल हो जाते हैं ना तो फिर मैं नीम वाला यूज़ करती हूँ, तो उससे ठीक हो जाते हैं। तो मैं मुझे ना ये सारे हिमानी वालों के फेस वॉश बहुत अच्छे लगते हैं। साथ में मैंने ले ली थी ग्लैमरस वालों की क्लिनजिंग मिल्क। मैं जो है वो सईद गनी की यूज़ करती हूँ, पर आजकल जो है वो आउट हुई हुई है तो फिर इसलिए वो मैंने ली भी नहीं है, ख़त्म हो गई थी हमारी। फिर मैंने ग्लैमरस वालों की ले ली। और साथ में मैंने टोनर लिया है, ये जो है मैं रोज़ वाटर के अंदर मिक्स करने के बाद ना शीट मास्क जो कैप्सूल वाले मिलते हैं वो बना के फेस पे अप्लाई कर लेती हूँ। साथ में एलोवेरा है और स्किन के जो अपर लिप्स वगैरह बनाने होते हैं और आईब्रो सेट करने होते हैं तो वो कर लूँगी। तो बस फिर स्किन केयर की थी। और उसके बाद यहाँ पर जो है आज घर में बहुत ही ज़्यादा ज़ोरों शोर से Deep Cleaning चल रही थी, क्योंकि किचन की एक हफ़्ते बाद ना Deep Cleaning करना ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि ये बास्केट भी गंदी हो जाती है। तो हर वीक के बाद ना मेरी सिस्टर इस बास्केट को ज़रूर वॉश कर लेती है, सारे बर्तन निकालने के बाद वॉश कर को वॉश करके ड्राई करके फिर बर्तन इसके ऊपर जो है ना हम लोग लगाते हैं और जो कैबिनेट वगैरह गंदा होता है फिर वो क्लीन हो जाता है। तो इस तरह से ना हफ्ते हफ्ते में ना हम लोग देखते रहते हैं, ज़्यादा किचन गंदा होने नहीं देते। तो साथ में जो है वो मेरी सिस्टर ने लैपटॉप वाला स्पीकर लगाए हुए थे छोटे वाले, क्योंकि इसकी आवाज़ इतनी ज़्यादा इसकी है नहीं, जहाँ आप हो ना बस उतनी उतनी आती है। तो बस साथ साथ सॉन्ग प्ले किए हुए थे क्योंकि काम अच्छा हो जाता है। और यहाँ पे मैं भी अपने घर की सारी क्लीनिंग वगैरह कर रही थी। कमरे की जो है ना मैं काफ़ी हद तक समेट कर आ चुकी थी। अब ये डाइनिंग रूम की बारी थी, जो यहाँ पे बस ब्रेड वगैरह जो फ्रेश ब्रेड होती है ना मैं फ्रिज के ऊपर रख देती हूँ, और जो एक दिन पुरानी होती है मैं फ्रीज़र में रख देती हूँ। उसके जो फ्रेंच टोस्ट हैं वो बन जाते हैं, या फिर उसको सिंपल फ्राई करने के बाद अगर हमने खानी हो तो वैसे हम खा लेते हैं। तो बस ये मैं फ्रिज को भी थोड़ा इस, इस टाइम देख लेती हूँ, क्योंकि वो एक्स्ट्रा बर्तन जो है वो निकाल रही होती है फ्रिज से।
तो यहाँ पे जो मौसम है वो इतना कोई प्यारा हो रहा है, मैंने कहा आपको भी दिखा देती हूँ कि कैसा मौसम है आज का। ये देखिए, जब ये बिल्डिंग नहीं ना बनी हुई थी तो बहुत अच्छा व्यू आता था यहाँ से, पर अब जब से ये बन गई है ना, आए हाय सारी हवा रोक दी है इसने। खैर मौसम बड़ा ही कोई प्यारा श्यारा हो रहा है, तो मैंने कहा आपको भी दिखा देती हूँ। और ये हमारा छोटू सा किचन जो कि पहले इस्तेमाल होता था, अब तो खैर इस्तेमाल ही नहीं होता। जब मेरे अब्बा थे ना तो हम शाम की चाय यहाँ पर पिया करते थे। और ये स्टेयर्स हैं और ऊपर जो है वो स्टोर रूम है, तो मैं फिर कभी आपको दिखाऊंगी। तो यहाँ पे बस मैं आपको मौसम का हाल कुछ दिखाने आई थी। ये देखें, यहाँ से दिखेगा अच्छा। हम्म सुबह से ही ना इस तरह का जो है वो अंधेरा हुआ हुआ है। बहुत ही ज़्यादा जो है ना वो प्यारा मौसम है, हल्की हल्की जो है वो हवा भी चल रही है और मौसम भी अच्छा है, धूप नहीं है। वरना यहाँ पे लिटरली जो है ना वो आप पाँव नहीं रख सकते, इतनी गर्मी होती है। स्टेयर्स से भी जब आप आते हो ना तो पाँव जल रहे होते हैं। अक्सर ना मैं ना जूता पहन के आना भूल जाती हूँ तो फिर मेरे जो है ना पाँव जल जाते हैं। खैर, बड़ा प्यारा मौसम हो रहा है और नीचे की सफ़ाई वगैरह करते हैं। आज शायद मेरा कुछ बनाने का इरादा नहीं है, क्योंकि सांस ले लूँ, क्योंकि कल हमने दाल गोश्त बनाया था ना तो वो काफ़ी ज़्यादा बनाया था, जो कि रात को भी हमारा चल गया था और दोपहर भी हो जाएगा तो फिर कोई मतलब नहीं बनता बनाने का। अगर रात को कुछ बनाया तो वो शेयर करूँगी। और बस यहाँ पर मैं आई थी, ये हमारी टंकी शंकी पड़ी। उस दिन जिस दिन हमने बारबेक्यू किया था ना तो हमने ये रख ली थी, जिसकी वजह से बारिश जो है वो अंगीठी पे नहीं आ रही थी और अच्छे से हमारा सारा बारबेक्यू जो है वो हो गया था। तो ये काफ़ी अच्छा है। और बस चलते हैं अब नीचे। मौसम तो बड़ा प्यारा हो रहा है। नीचे चल के जो अपने सफाई वगैरह करनी है ना वो करती हूँ। कल मैंने शीट्स जो है वो चेंज कर ली थी अपनी, अभी तो कोई ख़ास करना नहीं है, बस जल्दी जल्दी सफाई करनी है, फिर चलते हैं नीचे।
तो जो उसके बाद मैं आ गई थी नीचे, यहाँ पे मैं बना रही हूँ दोपहर का खाना। खाने में कुछ ख़ास तो बनाना नहीं है, बस तड़के वाले चावल बनाने हैं। और कल मैंने आपके साथ शेयर किए थे ना दाल गोश्त, वो भी था, तो मैंने कहा चावल साथ में बना लेती हूँ तो वो अच्छे लगेंगे। बस यहाँ पे चावल मैंने वॉश कर लिए थे, प्याज अब यहाँ पे काट लूँगी मैं एक, और तड़के वाले प्याज रेडी करूँगी, चावल रेडी करूँगी सिंपल से। आज पता नहीं मेरा क्यों दिल कर रहा था ऊपर जाने का, और मौसम सच में बहुत अच्छा हो रहा था, ठंडी ठंडी हवा भी चल रही थी, तो मैंने कहा आपके साथ भी शेयर कर देते हैं। और ऊपर वाला जो हमारा घर है ना वो पहले बिल्कुल सेट था, सब कुछ वहाँ पे हम लोगों ने रखा हुआ था, पर अब जो है वो इतना कोई ख़ास हमने सेट नहीं किया हुआ। खैर मैं कोशिश करूँगी आराम आराम से ऊपर वाले किचन को भी सेट करने की, और फिर वहाँ पे भी हम बनाया करेंगे। तो बस वो भी मैंने अब सेट करना है, देखो कब करती हूँ। तो यहाँ पे बातें करते करते हमारे जो तड़के वाले चावल हैं वो रेडी हो चुके हैं और बहुत अच्छे लग रहे हैं, बहुत टेस्टी बने थे। और यहाँ पे बस मैंने साथ में दाल भी गर्म कर ली थी, और यहाँ पे बस खाना सर्व करते हैं दोपहर का।
तो जी यहाँ पे मैं बनाने लगी हूँ और बहुत ही मज़ेदार सा ट्राइफल और मैं आपके साथ भी शेयर करती हूँ। काफ़ी टाइम से बहुत क्रेविंग हो रही थी मीठा खाने की तो मैं ना वैसे ही नहीं बना रही थी। मैंने कहा मीठा हेल्थ के लिए भी अच्छा नहीं होता, अगर बना लिया तो फिर आपका बार बार दिल करता रहता है कि आप मीठा ही खाते रहो। तो पर मैंने आज सोचा कि थोड़ा सा जो है वो मैं बना ही लेती हूँ और मीठा थोड़ा सा बहुत कोशिश करती हूँ बनाने की, पर हमेशा इतना ज़्यादा बना लेती हूँ। पर आज मैंने पहले ही सोच लिया था कि आज मैं कम बनाऊँगी। यहाँ पर मैं आपको कम बनाने की ट्रिक बताती हूँ। मुझे ना बनाने से सिर्फ तीन ग्लास मैंने ग्लास में डेजर्ट सर्व करती हूँ। तो मैंने छोटे वाला जो शीशे का ग्लास है ना, उतना ही इसके अंदर दूध ऐड कर दिया, पर इसके अंदर क्रीम वगैरह डालनी है, फिर जो हमने मिक्स ट्राइफल डालना है, फ्रूट्स डालते हैं, तो उससे थोड़ा ज़्यादा ही हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने तीन कप जो है वो दूध ले लिया है और ये आपको पॉट न्यू न्यू लग रही होगी ना, ये इसलिए आपको न्यू लग रही है क्योंकि मैं इसके अंदर सिर्फ ना मीठा ही बनाती हूँ, बाकी चीज़ों के लिए इसको मैं यूज़ नहीं करती, तो इसके अंदर मीठा ही बनता है हमारा। तो यहाँ पे जो है मैंने थोड़ा सा दूध ग्लास में इसलिए डाला है क्योंकि मुझे इसके अंदर जो है वो कस्टर्ड पाउडर मिक्स करना है। कुछ लोग पानी के अंदर भी डालते हैं, पर मुझे दूध के अंदर अच्छा लगता है तो मैं दूध के अंदर ही मिक्स कर लूँगी। यहाँ पे मैंने कस्टर्ड पाउडर लूँगी टू टेबल स्पून क्योंकि मैंने तीन कप जो है वो दूध लिया है और मेरे ख़्याल से दो चम्मच जो है वो कस्टर्ड इनफ होगा। तो यहाँ पे दो चम्मच जो है हम कस्टर्ड डाल लेंगे और इसका मिक्सचर रेडी कर लेंगे। और यहाँ पे हमारा जो दूध है वो हल्का सा गर्म हो चुका था। मैंने इसके अंदर चीनी ऐड कर दी है पाँच चम्मच, जितनी मैं चाय के अंदर डालती हूँ ना उतनी मैंने हिसाब से इसके अंदर डाल दी है क्योंकि इसके अंदर मैं चीनी कम ही रखूँगी, ज़्यादा तेज़ नहीं रखूँगी। और यहाँ पे जो है मैंने जेल भी बनाना स्टार्ट कर दी थी। यहाँ पे मुझे लगा था वीडियो ऑन है, पर वीडियो ऑन नहीं थी। यहाँ पे मैंने ये वाले जो मेजरिंग कप होते हैं ना वो टू कप लिए थे और इसके अंदर मैं एक चम्मच चीनी डाल लेती हूँ। मैं हमेशा से डालती हूँ, पता नहीं क्यों डालती हूँ, मुझे ऐसा लगता है इसमें थोड़ा सा मीठा कम होता है तो मैं अपने से भी दे दूँ थोड़ा। तो इसे मैंने इसके अंदर एक चम्मच चीनी डाल दी और उसके ऊपर जो है वो टू कप लिखा हुआ था क्योंकि ये जो पैक है ये काफ़ी बड़ा वाला है, तो इसे मैंने इसके अंदर दो कप पानी डाल दिया था। यहाँ पे जो दूध है इसमें भी हल्का सा जो है वो बॉयल आना स्टार्ट हो गया था। तो इसको भी साथ साथ देखते रहना है और इसको भी मिक्स करते रहना है ताकि इसकी चीनी अच्छे से मिक्स हो जाए और दूध में बॉयल आ जाए। तो जी अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर देना। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और अगर कुछ पूछना हो यहाँ पर कुछ तारीफ़ वगैरह करनी हो मेरी तो कमेंट ज़रूर किया करें। तो यहाँ पर जो है मैंने पानी के अंदर जेली डाल दी थी। उसके बाद जिस ग्लासेस में मैंने इनको सर्व करना था वो मैंने ग्लासेस ले लिए थे। अब क्या करना है, मैं ना इसके अंदर हाफ़ से भी थोड़ा थोड़ा कम ना ग्लासेस के अंदर डाल के ही जमाऊँगी। सेपरेट मैं जेली को नहीं जमाऊँगी, मैं ग्लास के अंदर डाल के करती हूँ, वो ना अच्छा लगता है, मुझे ऐसा लगता है कि वो देखने में प्यारा लगता है, प्रिटी लगता है। तो मैंने क्या किया, जो जेली है ना वो मैंने ग्लासेस के अंदर हाफ़ हाफ़ जो है वो डाल दी है। मैंने फोर ग्लासेस लिए हैं क्योंकि मुझे पता था मैंने इसके अंदर क्रीम भी ऐड करनी है तो कस्टर्ड जो है वो ज़्यादा ही हो जाएगा। तो इसे मैंने चार ग्लासेस में इनको मैं सेट करूँगी। बाकी जो एक्स्ट्रा जेली थी वो मैंने प्लेट के अंदर डाल के उसको सेट होने के लिए फ्रिज में रख दिया था। तो यहाँ पर जो हमारा दूध है उसमें भी बॉयल आ चुका है। अब जो हमने मिक्सचर रेडी किया था वो मैं इसके अंदर जो है वो आराम आराम से ऐड कर दूँगी। साथ में जो है मैंने प्लास्टिक का ना हैंड मिक्सचर लिया था, आराम आराम से डालती रहूँगी और हाथ के हाथ की मदद से ना आराम आराम से इसको मिक्स करती रहूँगी ताकि इसके अंदर जो है वो लम्स ना बने। अगर आप डायरेक्ट ही डाल देते हो ना फिर उसके अंदर लम्स बन जाते हैं और फिर उसको मिक्स करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ पे हमारा कस्टर्ड रेडी हो चुका था और हल्का हल्का मैंने इसको जो है वो ठंडा भी कर लिया था। अब मैंने इसके अंदर दो चम्मच के करीब जो है वो क्रीम ऐड कर दी है और इसको मैं मिक्स कर लूँगी और आपने इसको भी और ठंडा होने देना है क्योंकि गरम गरम इसको हम जो है वो सर्व नहीं कर सकते। तो यहाँ पे अब इस और ठंडा हो गया था, उसके बाद मैं अब इसके अंदर ऐड कर दूँगी Fruit Trifle जो कि मैं इम्तियाज़ से लेके आई थी, मिक्स Fruit Trifle है वो ऐड कर दूँगी। बाकी फ्रूट घर में कोई था ही नहीं तो इससे मैंने कोई फ्रेश ऐड नहीं किया, बस ये मेरे पास मिक्स फ्रूट वाला जो टिन है ये पड़ा हुआ था तो ये ऐड कर दिया। थोड़े पास थोड़े मेरे पास जो है वो चॉकलेट चिप पड़े थे वाइट वाले, मैंने वो इसके अंदर ऐड कर दिए। जो भी आपको पसंद है ना, फ्रेश फ्रूट हो या फिर कोई चॉकलेट हो या फिर कुछ जेली वगैरह अगर आप इसके अंदर ऐड करना चाहते हो तो ऐसे भी ऐड कर सकते हो। अब यहाँ पर जो है मैंने केक ले लिए थे, कप केक, और मैं ना इनको स्लाइसिस में कट कर लूँगी। दो इसके जो है ना स्लाइसिस कट करके रख लूँगी। तो जी यहाँ पे अब ट्राइफल को सेट कर लेते हैं। सबसे पहले ग्लासेस में जो जेली है वो अच्छे से जम चुकी थी, उसके बाद मैंने इसके ऊपर डाला है कस्टर्ड और उसके बाद मैंने जो है ना वो एक स्लाइसेस रखा है केक का। उसके बाद मैंने साइडों पे जो है जो जेली मैंने एक्स्ट्रा उसको फ्रीज़ करके रखा था ना वो डाल दिया साइडों पे। उसके बाद मैं फिर से इसके ऊपर ट्राइफल ऐड कर दूँगी और फिर उसके बाद उसके ऊपर फिर से थोड़ी सी जेली वगैरह करके और इसको जो है वो डेकोर कर लेंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है और बहुत ईजी है, बहुत जल्दी बन जाता है। आपके गेस्ट ने आना हो तो आपने बस जल्दी जल्दी से इसको बना लेना है और बहुत ही मज़ेदार सा ये ट्राइफल जो है वो रेडी हो जाता है। तो बस यहाँ पे मैंने ग्लासेस में सर्व किया है। अगर आप बोल में सर्व करना चाहते हो आप बोल में भी सर्व कर सकते हो। और यहाँ पे हमारे बहुत ही मज़ेदार से फोर ग्लासेस सर्व हुए हैं। अगर आप ग्लासेस में सर्व करते हो ना तो ये सिंगल सर्विंग हो जाती है और काफ़ी अच्छा भी लगता है अगर आप इसको सर्व करते हो तो।
अब यहाँ पे मैंने सारे ग्लासेस में डाल दिया है। अब साइडों से अगर गंदा हो गया है आपका ग्लास तो क्लीन कर लो। और जो लास्ट में जो जेली बची थी ना मेरे पास, मैंने थोड़ी सी ऊपर से वो भी ऐड कर दी थी। और थोड़े बहुत केक के जो है वो स्लाइसेस थे, मैंने उनको सेंटर से कट करके वो भी साइडों पे इसके ऊपर ऐड कर दिया था। और यहाँ पे अपने से थोड़ी बहुत आप डेकोरेशन कर लेना जैसी आपको पसंद है, क्योंकि जो किचन में काम करते हैं वो अपने से ही बहुत कुछ कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा मज़ेदार सा जो ट्राइफल है वो रेडी रेडी हो चुका है। अब मैं इसके ऊपर से जो है ना वो क्लीन रैप लगाऊंगी और फ्रीज़र में रख दूँगी और उसको चिल करके हम लोग इंजॉय करेंगे और बहुत मज़े का बना था। तो जी ये था मेरा आज का व्लॉग। I hope आपको आज का मेरा व्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो please like, share, comment and subscribe to my YouTube channel. Thank you so much for watching. फिर मिलेंगे एक अच्छे से व्लॉग के साथ। लव you all. अल्लाह हाफिज़ जी। Bye bye.